हेलो गाइस, तो स्वागत है आप सबका teams4win में बात करने वाला है अपना आज का जो मैच रहने वाला है बांग्लादेश प्रीमियर लीग का। अब आज के दिन का सेकंड मैच और क्या कुछ आज के लिए टीम बन सकती है, कौन से प्लेयर ले सकते हो कौन से नहीं, किस पर रिस्क ले सकते हो। और बांग्लादेश प्रीमियर लीग बीपीएल हमेशा अनएक्सपेक्टेड रहता है, तो कौन आज होगा अनएक्सपेक्टेड खिलाड़ी जो कि गेम चेंजर बन सकता है। आप बोलो तो एक्स फैक्टर या कुछ भी डिफरेंशियल पिक, ठीक है, वो बन सकता है। ज़रा उसके बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ साथ वीडियो पसंद है लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो फटाफट से कर लो। बाकी Telegram Channel भी ज़रूर ज्वाइन कर लेना, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। और कल से पीएसएल शुरू हो रहा है तो वीडियोस आपके लिए ज़बरदस्त आने वाली है, तो जितने भी नए लोग हैं सब्सक्राइब कर लो फटाक से, ठीक है। बाकी चलते हैं ज़रा अपने मैच के ऊपर। तो ज़हूर अहमद चौधरी स्टेडियम में होगा मुकाबला, सिक्स थर्टी इस मैच की हेडलाइन। बात करते हैं ज़रा आगे। आ, तो यहाँ से दो मिनट का सेक्शन अगर किसी को, किसी ने जिसने भी पहला वीडियो देखा है बीपीएल का आज का, क्योंकि दूसरा है तो जिसने पहला देखा है वो दो मिनट स्किप कर सकता है, बाकी नहीं है। बाकी ज़रा ग्राउंड के बारे में जान लो। 75 मैचेस में 38 बैटिंग फर्स्ट और 35 जीते बैटिंग, 37 जीते बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने 169 का एवरेज स्कोर। अब इस ग्राउंड पर देखो होता क्या है कि भाई बैटिंग सॉरी जो नाइट के मैचेस रहते हैं उसमें आप देखोगे ज़्यादा कुछ कॉमन है नहीं, पिछले जैसे ग्राउंड में था लाइक सिलेट में या ढाका में, बट यहाँ उतना कुछ कॉमन नहीं है। बट एक चीज़ जो यहाँ रहती है वो ये कि सेकंड इनिंग में स्पिन के विकेट थोड़े ज़्यादा हैं, बट वो इस वजह से ज़्यादा है क्योंकि सत्रह में से सोलह विकेट पहले दिन आ गए थे, बट दूसरे दिन से विकेट है नहीं। अब दो दिन बाद सॉरी एक दिन के गैप के बाद में चूँकि मैच हो रहे हैं तो हो सकता है आपको वापस नाइट के मैचेस में जो स्पिन के विकेट्स है वो वापस वही देखने को मिल जाए, ठीक है। बाकी ज़्यादा कुछ नहीं है, स्कोर अच्छा बन रहा है तो, और आज के लिए तो दोनों टीम्स भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। रंगपुर राइडर्स तो यहाँ पर दो सौ उन्नीस बनाकर आई है और चैलेंजर्स चेज नहीं कर पाए थे। बाकी रंगपुर राइडर्स ने चलो बीस ओवर में दो सौ उन्नीस बनाए, डिफेंड भी किया था टारगेट को। तो यहाँ से दोनों में से कोई भी टीम अगर बैटिंग फर्स्ट करती है, क्योंकि इस ग्राउंड पर सिंपल एडवांटेज है बैटिंग फर्स्ट करने का, ठीक है। तो अगर बैटिंग फर्स्ट करे तो भाई आप वन सेवेंटी से ऊपर ही जो है वो टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हो। अब आते हैं ज़रा यहाँ से रंगपुर राइडर्स की प्लेइंग इलेवन के ऊपर। तो क्या भाई जो आज के लिए प्लेइंग इलेवन वगैरह रहती है इनकी, आ, तो उसमें रोनी तालुकदार और रीज़ा हेंड्रिक्स आपको जो है वो ओपन करते हुए दिखेंगे। आ, उसके बाद में यहाँ से शकीब अल हसन है जो कि पिछला मैच तो काफ़ी अच्छा खेले, सिक्सटी नाइन रन दो विकेट थे, उससे पहले सत्ताईस रन दो विकेट है, तो परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। रोनी तालुकदार ज़्यादा कुछ खास तो नहीं कर पाए, बट कुछ कुछ मैचेस हैं जिसमें आ, अच्छा है, जैसे बीच के दो मैचेस है। रीज़ा हेंड्रिक्स सबको पता है कि अभी साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी में भी बहुत अच्छी फॉर्म में तो थे नहीं, अब यहाँ पर आकर में भी कुछ थोड़े बहुत रन इनकी तरफ से देखने को मिल जाए, क्योंकि टी ट्वेंटी के खिलाड़ी अच्छे हैं, बस पिछले कुछ टाइम में फॉर्म में नहीं थे। आ, उसके बाद में obviously Shakib Al Hasan must pick बनते हैं। मेहंदी हसन के नाम काफ़ी अच्छे विकेट्स आ रहे हैं, एक दो मैचेस को अगर मैं छोड़ दूँ तो डेफिनेटली मेहंदी हसन हुआ, शकीब अल हसन हुआ, दोनों मस्ट पिक अपने लिए रहेंगे, और एक सी वी सी ऑप्शन भी जो है वो ये दोनों बन जाते हैं। उसके बाद में जिमी नीशम है, जिमी नीशम की तरफ से भी वो ऑलराउंड परफॉर्मेंस ही जो है अभी तक देखने को मिला है, लाइक फिफ्टी वन रन दो विकेट और उसके बाद में तेरह रन एक विकेट, तो कहीं ना कहीं जिमी नीशम भी वो पिक बनते हैं जो अपनी टीम में रहने चाहिए एज एन ऑलराउंडर। उसके बाद में नूरुल हसन, मैचेस ठीक है, लास्ट में आकर रन्स वगैरह ठीक ठाक बना रहे, तो अगर रखना हो तो रख लेना, अगर ज़रूरत ना लाइक अगर और कोई प्लेयर लेना पड़े तो आई थिंक नूरुल हसन वो है जिनको आप ड्रॉप कर सकते हो अगर करना चाहो तो। अदरवाइज़ अगर टीम में जगह है तो डेफिनेटली फिर नूरुल नूरुल हसन को पिक कर सकते हो, बाकी और किसी विकेट कीपर से ज़्यादा अच्छे पॉइंट से दे सकते हैं। और उसके बाद में ड्वेन प्रिटोरियस सत्तर रन जीरो विकेट, अजमतुल्लाह उमरज़ई को उन्होंने टीम में रिप्लेस किया, तो ड्वेन प्रिटोरियस अभी के लिए सत्तर रन जीरो विकेट है, अट्ठाईस रन जीरो। उससे पहले अगर मैं बात करूँ तो ये आपको साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी का फॉर्म इनका देखने को मिल रहा है, जहाँ पर विकेट्स हैं बट यहाँ वो चीज़ अभी तक तो नहीं कर पाए ड्वेन प्रिटोरियस। उसके बाद में शमीम हुसैन है, इतनी नीचे बैटिंग ऑर्डर और लेने का कोई ज़्यादा फ़ायदा रहेगा नहीं। उसके बाद में हसन महमूद है, पिछले तीन मैच में सिर्फ एक ही विकेट इन्होंने निकाला है। स्पिनर्स का ज़्यादा जलवा रहा है, लाइक यहाँ से शकीब अल हसन हुए, मेहंदी हसन हुए, ठीक है, इंक्लूडिंग निशम भी मान लो। और ये इनका पिछला परफॉर्मेंस था, तो पहले तो ठीक था बट पिछले तीन मैच से ज़्यादा कुछ खास नहीं है। रिपन मंडल को शामिल किया गया, अभी तक चार मैचेस बीपीएल के खेले, शुरुआती दो मैचेस में विकेट थे, अभी वाले दो मैचेस में तो इन्होंने कुछ नहीं किया है। इमरान ताहिर यहाँ से पिछले मैच में पाँच विकेट ले गए, एंड don't believe कि इमरान ताहिर ने भाई साहब पाँच मैच में यहाँ से सोलह विकेट निकाल रखे हैं इस ग्राउंड पर। इमरान ताहिर इस ग्राउंड पर जब जब खेलता है ये तहलका मचा देता है, ठीक है। एंड डेफिनेटली इमरान ताहिर तो भाई सब बैठा ही था अभी के लिए। साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी में वो चार पाँच विकेट वाला कोई मैच आया नहीं, यहाँ आते ही पाँच विकेट निकाल दिए। तो ये है अभी के लिए रंगपुर राइडर्स की तरफ से जो पूरी एक प्लेइंग इलेवन रहती है। एंड मैं बोलूँगा इधर से मोस्टली प्लेयर्स है जो आपको टीम में रखने चाहिए, जैसे इमरान ताहिर हो गया, आ, उसके बाद में यहाँ से नूरुल हसन है, निशम है, मेहंदी हसन है, शकीब अल हसन है, पाँच तो यही हो जाते हैं। उसके बाद में ऑप्शन आता है रीजा हेंड्रिक्स का, ठीक है, एक जहाँ पर थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी वाला बनता है मामला, प्रिटोरियस एक थोड़ा फिफ्टी फिफ्टी वाला ऑप्शन है और हसन महमूद एक फिफ्टी फिफ्टी वाला ऑप्शन है। बाकी जो मस्ट पिक थे वो मैंने आपको पहले बताया पांच। बाकी अगर बात करेंगे बेंच की तो टॉम मोर्स है, आशिकुर जमान है, मोमिनुल हक में भी मौका मिल जाए, और उसके बाद में आशिक जमान रहेगा, हसन मुराद इनके पास में एक ऑप्शन है, अबू हैदर का भी इस ग्राउंड पर ठीक ठाक सा रिकॉर्ड है, बहुत अच्छा तो नहीं है। उसके बाद में फजल महमूद रहते हैं। बेंच में से देखो किसी के भी आने के चांस कम है, उसका सिंपल सा रीज़न है क्योंकि रंगपुर राइडर्स पिछले मैच में अच्छे तरीके से विन करके आई है। और उसके बाद में अगर हम बात करें चटोग्राम चैलेंजर्स की तो इधर से क्या है, तंजिद हसन और जोश ब्राउन करेंगे ओपन। तंजिद हसन बीच बीच में चल जाते हैं, लाइक 43, 49, फिर फिर 50 मारा, फिर दो मैच फ्लॉप है, फिर यहाँ से 41 देखने को मिला। जोश ब्राउन अभी के लिए ठीक ठाक फॉर्म में चल रहे हैं, पिछले पाँच मैच में सिर्फ एक ही फ्लॉप है और उसके अलावा बाकी 38 एंड 36 अच्छे रन्स मार रहे हैं। आ, बाकी टॉम ब्रूस की बात की जाए, देखो टॉम ब्रूस बीच में तो बहुत बढ़िया रन्स बना रहे थे, पिछले दो मैच जल्दी गए, बट हाँ टॉम ब्रूस खिलाड़ी अच्छा है। एंड इनकेस अगर ओपनर जल्दी आउट होते हैं तो ब्रूस ऐसा है जो एक साइड खड़ा रहेगा और रन बनाता रहेगा। आ, तो इनकेस अगर आप ओपनर्स ड्रॉप कर रहे हो तो ब्रूस डेफिनेटली रखना फिर उस केस में। उसके बाद में यहाँ से शहादत हुसैन है, ज़्यादा कुछ खास इन्होंने किया नहीं है पूरे सीज़न में ही।
शाइकत अली है, शुरुआत तो देखो इनकी ज़्यादा अच्छी रही नहीं थी, बट अभी पिछले दो तीन मैच जो है ना, या तो उसमें रन बना दे रहे हैं या फिर ये विकेट निकाल रहे हैं या दोनों चीज़ भी कर दे रहे हैं, ठीक है। तो अच्छा रहा है ओवरऑल फॉर्म जो है शाइकत अली का पिछले दो तीन मैच में, तो एज अ डिफरेंशियल पिक भी आपके पास में रहेंगे ऑलराउंडर सेक्शन में अगर रखना हो तो। उसके बाद में कर्टिस कैम्फर है, ज़्यादा कुछ खास वो एक बार चार विकेट निकाले थे, उसके बाद तो भाई पिछले दो मैचेस यहाँ से ज़्यादा कुछ खास देखने को मिला नहीं, एक में सिर्फ एक ओवर था और एक में ये विकेट लेस रहे थे। उसके बाद में यहाँ से शुआगाता होम है, इनसे ज़्यादा उम्मीदें लगाना बेकार है। उसके बाद में यहाँ से आपको शहीदुल इस्लाम देखने को मिल जाता है, दो विकेट तीन विकेट लिए हैं तो भाई सीधे दो तीन विकेट पर ही हाथ मारा है, वरना तो बंदा विकेट लेस है यहाँ से। उसके बाद में निहाद उज़मन है, स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, एक विकेट से ज़्यादा इनके हाथ आया नहीं है। अल अमीन हुसैन बॉलर अच्छे हैं, शुरुआत के अगर हम मैचेस देखें भाई तो काफ़ी अच्छे थे, पिछले दो मैच ज़्यादा अच्छे नहीं गए, बट डेफिनेटली इस पिच पर पेसर्स को मदद है, पेसर्स को विकेट मिलते हैं तो अल अमीन हुसैन अच्छा कर सकते हैं। और हमारे पास में फिर आते हैं लेफ्ट आर्म पेसर में बिलाल खान, जो कि एक हाईएस्ट विकेट टेकर वाली कैटेगरी में भी अभी के लिए है, क्योंकि शुरुआत इनकी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त रही थी जब ये दो दो तीन तीन विकेट हर मैच में निकाल रहे थे, बट पिछले दो मैच इनको भी विकेट्स नहीं मिले। बट आज का दिन हो सकता है अल अमीन हुसैन और यहाँ से बिलाल खान का। तो यह है चटोग्राम चैलेंजर्स की तरफ से जो पूरी एक प्लेइंग इलेवन है। बशर्ते देखो ये दोनों चल सकते हैं, बट डिफेंड करे टारगेट तो चेज़ करने में मेरे को नहीं लगता, आ, मतलब कि ऐसा है आ, कि इन केस अगर ये टारगेट को डिफेंड करते हैं तो शायद ये अच्छा कर सकते हैं, मतलब सेकंड बॉलिंग में। तो यह है चटोग्राम चैलेंजर्स की तरफ से प्लेइंग इलेवन। अब इसमें देखो कुछ इंपॉर्टेंट पिक्स भी है, इंपॉर्टेंट ही है, मस्ट पिक बिल्कुल कोई नहीं है चटोग्राम की तरफ से कि भाई आपको टीम में रखना ही है, ऐसा कोई भी खिलाड़ी नज़र नहीं आता। बट हाँ कुछ इंपॉर्टेंट है जैसे कि टॉम ब्रूस है, जोश ब्राउन है, आ, उसके बाद में ऐसा शाइकत अली है, अल अमीन हुसैन या बिलाल में से कोई भी एक, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है। आ, उसके बाद में अगर हम बात करें इनके बेंच की तो इमरान उज़मन है, ज़ियाउर रहमान, नजीबुल्लाह नहीं खेलेंगे, सलाउद्दीन शकील है, अस्कनाजी है और अविष्का फर्नांडो भी नहीं खेलने वाले हैं। तो भाई कुल मिलाकर इनके पास में चार ही है बेंच प्लेयर में। अब आते हैं ज़रा ओवर्स के ऊपर, तो यहाँ ओवर की बात की जाए तो अल अमीन और यहाँ से निहाद उज़मन ने शुरुआत की थी बॉलिंग की, नई बॉल के साथ में आपको मोस्टली यही डालते हुए दिखेंगे। बाकी बिलाल है, शहीदुल है, कर्टिस कैम्फर और यहाँ से शाइकत अली है। अब शाइकत अली बॉलिंग अच्छी कर रहा है तो मोस्ट प्रोबेबली किसी ना किसी के ओवर कट होंगे और शाइकत अली को मिल सकते हैं। डेथ बॉलिंग में आपको अल अमीन और यहाँ से बिलाल देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद में आते हैं नेक्स्ट, तो प्रिटोरियस और मेहंदी हसन ने शुरुआत की थी पिछले मैच में। शकीब थे, हसन महमूद, इमरान ताहिर, जेम निशम और रिपन मंडल, मतलब जो टीम के मेन बॉलर्स है हसन महमूद हो गया, जेम निशम हो गया, पेस बॉलिंग में आ, उनसे सबसे लास्ट में डलवाया जा रहा था, बट शुरुआत करा दी प्रिटोरियस से। तो फिलहाल के लिए तो यही है ओवर्स की बात, और बाकी बहुत सारे बॉलर जो है टीम यूज़ कर सकती है। ऑलरेडी आप देखोगे तो भाई साहब यहाँ से ना सात बॉलर जो है इस टीम ने यूज़ कर रखे हैं रंगपुर राइडर्स ने, तो ओवर डेफिनेटली किसी ना किसी के कटने वाले हैं। और शकीब अल हसन की कप्तानी ऐसे कि किसी के भी कट जाएंगे फिर ओवर। फिलहाल के लिए सबने दो दो तीन तीन डाले थे। शुरुआत वापस से मेहंदी और ड्वेन प्रिटोरियस की तरफ से हो सकती है। डेथ बॉलिंग में आपको हसन महमूद देखने को मिल सकता है, आपको निशम देखने को मिल सकता है, एंड इवन प्रिटोरियस का एक और भी।
आ, बाकी उनतीस मैचेस खेले हैं चटोग्राम ने इस ग्राउंड पर, ग्यारह जीते हैं और अठारह मैचेस यहाँ से हारे हैं, तो बहुत अच्छा रिकॉर्ड तो है नहीं चटोग्राम का। इवन पॉइंट्स टेबल में भी तीसरे चौथे नंबर पे ये बैठे हैं। उसके अलावा यहाँ से अठारह मैचेस खेले हैं किसने, रंगपुर राइडर्स ने, और जीते कितने हैं, बारह। सिक्सटी सिक्स परसेंटेज इनका विनिंग का है, जबकि उनका तो बड़ा कम है। और बाकी रन्स की बात करें तो शकीब अल हसन इकतीस मैच में एट सेवेंटी नाइन रन है, फोर्टी वन के एवरेज के साथ में। ध्यान रखना दस बार नॉट आउट भी रहे शकीब, तो एवरेज थोड़ा सा बढ़ा हुआ है। उसके बाद में तालुकदार अठारह मैच थ्री फिफ्टी सेवन, उन्नीस का एवरेज है, बड़ा ही खराब परफॉर्मेंस। मोमिनुल हक तेरह मैच में तीन सौ बत्तीस, तीस का एवरेज है। मेहंदी हसन दस मैच में टू फिफ्टी नाइन, अट्ठाईस के एवरेज के साथ में। उसके बाद में नूरुल हसन सत्रह मैचेस टू थर्टी नाइन, तेईस का एवरेज है। बट ध्यान रखना नूरुल हसन के रन बिल्कुल अच्छे नहीं है, सत्रह मैच में टू थर्टी नाइन किसी भी बैटिंग पोजीशन पर अच्छे नहीं होते हैं। छठे नंबर तक किसी बैटिंग पोजीशन पर ये अच्छे रन नहीं है। सात बार नॉट आउट रहा है तो आपको वो एवरेज तेईस का देखने को मिल रहा है, अगर अदरवाइज वो एवरेज जो है नॉट आउट अगर मैं हटा दूँ तो वो बारह तेरह तक ही रहेगा। आ, फिर आता है शमीम हुसैन सात मैच में one seventy six, thirty five के एवरेज के साथ में। नेक्स्ट बात करें अगर हम बॉलिंग सेक्शन की तो उसमें शकीब अल हसन ही है सबसे ऊपर, इकतीस मैच सैंतीस विकेट है। अल अमीन हुसैन के नाम उन्नीस मैच में यहाँ से अठारह विकेट्स रहते हैं। इमरान ताहिर ने अलग तहलका मचा रखा है, पाँच मैच में सोलह विकेट, भाई सबके विकेट एक तरफ और इमरान ताहिर के विकेट से एक तरफ। उसके बाद में शाहिदुल है ग्यारह मैच में चौदह विकेट के साथ में, हसन महमूद ग्यारह मैच ग्यारह विकेट्स है, अबू हैदर तेरह मैच में नौ विकेट और यहाँ से मेहंदी हसन पंद्रह मैच में नौ विकेट। तो दोनों ही ऐसे हैं जो थोड़े से महंगे साबित हुए हैं, ठीक है, यहाँ से महंगे भी साबित हुए, विकेट भी बहुत ज़्यादा नहीं निकाले अबू हैदर ने भी, मेहंदी हसन ने भी। तो ये रहते हैं अभी के लिए वेन्यू लीडर्स जो अपने बॉलिंग सेक्शन से आते हैं। बात करें अगर हम हेड टू हेड की तो तेरह मैचेस हो चुके हैं, नौ जीते हैं भाई रंगपुर की टीम ने, चार जीते हैं चटोग्राम की टीम ने। तो यहाँ पर भी जो रंगपुर की टीम है वो थोड़ा आगे ही निकल कर आती है हेड टू हेड सेक्शन में भी सीधा आ जाते हैं टीम के ऊपर, क्योंकि प्लेयर बैटल है नहीं, हेड टू हेड में प्लेयर्स इनके चेंज होते रहते हैं हर साल, तो वो भी नहीं देखने को मिलता। देखो टीम की बात की जाए तो टीम में मैंने रखा है टॉम ब्रूस को, उसके बाद में हेंड्रिक्स मेरे पास में, जोश ब्राउन है जो मैं आपको मस्ट पिक बोल रहा था, शकीब अल हसन हुआ, नीशम हुआ, मेहंदी हसन हुआ, हसन महमूद है, उसके बाद में इमरान ताहिर है, रिजा हेंड्रिक्स है, सबको यहाँ से पिक किया हुआ है। नूरुल हसन को मिस किया हुआ है, नूरुल हसन अगर रखना है तो प्रीटोरियस की जगह पर रख सकते हो। आ, बाकी जोश ब्राउन मेरे पास में है, टॉम ब्रूस है, उसके बाद में शाइकत अली एंड then यहाँ से अल अमीन हुसैन को रखा है। यहाँ पे ऑप्शन आपके पास में डेफिनेटली है बिलाल खान को पिक करने का। तो ये हो जाती है टीम। कैप्टन क्या है शकीब को, वाइस कैप्टन मैंने क्या है यहाँ से मेहंदी हसन को, क्योंकि मेहंदी हसन पहले तो बहुत नीचे आ रहे थे नौवें दसवें नंबर पर बैटिंग ऑर्डर में, बट अभी थोड़ा ऊपर आ रहे हैं तो रन भी बना रहे हैं, साथ साथ विकेट भी एक निकाल लेते हैं, तो डेफिनेटली एक अच्छी चॉइस बनते हैं अपने लिए। एंड कैप्टन तो फिर शकीब से ज़्यादा बेहतर अभी हाल फिलहाल जैसी उनकी फॉर्म है आ, कोई ज़्यादा बेहतर बनता नहीं है। तो ये हो जाती है अभी के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है फटाक से कर लो। एंड ऑल the best आपको इस मैच के लिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।
एंड रुको रुको ज़रा एक गिव अवे क्वेश्चन भी मैं पूछ लूँ, वीडियो के बीच में तो डाला नहीं, वेट कर रहे थे, तो एक लास्ट आपके लिए गिव अवे क्वेश्चन ही है, आपको ये बताना है कि आज के लिए जो फर्स्ट इनिंग का स्कोर है वो कितना होगा। कमेंट सेक्शन में मेरे को कमेंट करके बता दो। एंड विनर्स जो वो आएंगे इंस्टाग्राम के ऊपर at the rate teams for win Instagram का यूज़र नेम है, तो वो भी ज़रूर देखना। एंड वहाँ पर वहाँ पर भी एंड इस चैनल पर भी आपके लिए शॉर्ट्स सेक्शन में ज़रूर जाके देखो, आ, बड़े ही इंपॉर्टेंट शॉर्ट्स आपके लिए जो है वहाँ पर मैंने अपलोड किए हुए हैं, आगे भी एक महीने तक और आने वाले हैं ज़बरदस्त, जो कि बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, बहुत हेल्प मिलने वाली है आपको फैंटेसी में उन सबसे, तो ठीक है वहाँ पर भी वो चीज़ें भी देखते रहना। बाकी चलो ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।